दोस्तों, सबसे पहले सॉरी अगर आपको मेरी आवाज़ थोड़ी सी मोटी सुनाई दे रही हो, क्योंकि थोड़ा सा कोल्ड कफ की प्रॉब्लम है, इसलिए प्लीज़ कोऑपरेट कर लीजिएगा। खैर, आज जिस मूवी को होती है और हम देखते हैं लूलू ललित को, जिसकी गर्लफ्रेंड चिंकी ने अभी अभी ही उसके साथ ब्रेकअप कर लिया है। एक्चुअली इसे ब्रेकअप नहीं बोलेंगे, क्योंकि जो अपना लोलू ललित है, सिर्फ़ उसकी ही साइड से उसके लिए फीलिंग थी। चिंकी तो उसे घंटा भाव नहीं देती थी। खैर, इस बात से अपना लोलू ललित हताश, निराश होकर घर लौटा है और यही सोच रहा है कि बेटा अब तो बस हाथ से काम चलाना पड़ेगा। तभी उसे अपने घर के बाहर ईबू हटेला दिखाई देता है। हालाँकि अपना लोलू ललित ईबू हटेला को बिल्कुल भी नहीं जानता है, परंतु ईबू हटेला ज़बरदस्ती उसके साथ चिपका चला जा रहा है। वो उससे ज़बरदस्ती के क्वेश्चन पूछ रहा है और उससे लबर लबर कर रहा है। यहाँ पर अपना लोलू ललित सोचता है कि एक नंबर के तूतिया हैं तो वो उन्हें साइड करके अपना अपने घर में चला जाता है। परंतु भैया जी का अभी अभी ब्रेकअप हुआ है और उन्हें अपनी सैड दास्तान सुनाने के लिए कोई ना कोई चाहिए तो ये वापस चले आते हैं ईबू हटेले के पास और उसे अपनी सारी कहानी सुनाते हैं, जिसमें उसने बताया कि चिंकी का एक ऑलरेडी बॉयफ्रेंड था, पर भी वो मुझे इतना इग्नोर कर रही है। इस पर ईबू हटेला ने उसे ज्ञान पेला और उसे कुछ सस्ते टिप्स बताए जिससे वो चिंकी को इम्प्रेस कर पाए। इसलिए वो डिसाइड करता है कि वो अगले दिन जाकर के अपने पिताजी को ज्ञान पेलेगा। परंतु जब अगले दिन वो पहुँचा तो उसके मुँह से कुछ निकल ही नहीं पाता। अब मेरे भैया कोई अपने पिताजी के सामने ऐसे कैसे बोल सकता है ना? तो ठीक वैसे ही उसके साथ होता है। इसलिए वो बेचारा वापस चला आता है। और अब हर बार की तरह अपना रोना रोने के लिए कौन मिला? ईबू हटेला। तो वो ईबू हटेला के पास जाता है और उसके पास जाकर के अपना रोना रोने लगता है। और इसके बाद एक बार फिर से ईबू हटेला उसे सस्ता मोटिवेशन देते हैं। इसके बाद अगले दिन वो उसी लड़की का पीछा करता है जो उसके डैड के साथ बाहर में बैठी हुई थी और उसका पीछा करते करते वो उसके घर का पता भी लगा लेता है, जिसके बाद फिर वो पूरे दिन की खबर आकर के ईबू हटेला को बताता है और एक बार फिर से ईबू हटेला उसे ज्ञान पेलते हैं। खैर, इस ज्ञान को प्राप्त करने के बाद वो अगले दिन फिर से उसी लड़की के पीछे, परंतु आप लोलू ललित को जानते ही हो, उसका नाम लोलू इसीलिए है क्योंकि उन्हें उसकी बातें घंटा समझ ही नहीं आती तो वो उस पर कुछ रिएक्ट ही नहीं करते, जिसके बाद वो अगले दिन एक बार फिर से उस लड़की का पीछा करता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि वो लड़की उसे तुरंत ही पहचान लेती है, जिसका रीजन वो ये बताती है कि वो उसके डैड के ऑफ़िस में कई बार गई है और वहाँ पर ऑफ़िस में उसकी डेस्क पर तुम्हारी फ़ोटो रखी हुई है। तभी मैं जानती हूँ कि तुम उनके ही बेटे हो। परंतु इस बात से लोलू ललित को घंटा फ़र्क नहीं पड़ता और वो उससे कहता है कि तुम दोबारा मेरे डैड के आसपास नज़र मत आना। तो वो बिटिया भी कहती है कि अरे मैं आसपास कहा, मैं तो उनके नीचे रहती हूँ। तो लोलू ललित कहता है, और मेरे भैया ईबू हटेला को तो तुम जानते ही हो, वो एक नंबर के पेलनहार है। यहाँ पर भी वो उसे ज्ञान पेलते हैं और कहते हैं, बेटा वाह, नहीं नहीं, वाह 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 वाह, क्या लिखते हो तुम, कतई तुम्हारा हाथ चूम ले हम। इस प्रकार से वो उसे ज्ञान देते हैं और कहते हैं, तुम बहुत अच्छा लिखते हो बेटा, तुम लिखते जाओ। और अब जाकर के लोलू ललित को याद आया है कि ये ईबू हटेला आखिर है कौन। मुझे एक दिन सीढ़ियों पर बैठे बैठे तो मिल गया और मेरे इतना चिपकता चला जा रहा है, परंतु मैं अभी तक ये भी नहीं जानता कि ईबू हटेला है कौन। और यहाँ पर हम ईबू हटेला को देखते हैं कि वो भी इस बात का जवाब नहीं देता और उसे टाल मटोल करके उधर से निकल जाता है। खैर, इसके बाद लोलू ललित भी अपने डैड के पास जाता है उनसे कुछ बात करने के लिए, परंतु वहाँ पर उसके डैड उससे बात कम और उसे गरियाते ज़्यादा है, क्योंकि वो एक बार फिर से उसे तूतिया समझ रहे थे। परंतु अपना लोलू ललित उन्हें समझाने की कोशिश करता है कि मैं राइटिंग करता हूँ और मुझे बहुत पसंद है, प्लीज़ मुझे राइटिंग करने दीजिए। परंतु वो उसे गरिया करके यही कहते हैं जो हमारे पापा हमसे कहते हैं कि बेटा शर्मा जी के लौंडे को देखो, वो कितना आगे निकल गया है और उसकी तो अब सरकारी नौकरी भी लग गई है, इसलिए बंद करो ये सब काम काज और लग जाओ सरकारी नौकरी में। वैसे सरकारी नौकरी का ताना और किस किस को मिलता है नीचे comment में जरूर बताना। खैर पिताजी की गाली खाने के बाद एक बार फिर से वो अपना रोना लेकर के पहुंच जाते हैं ईबू हटेला के पास, परंतु इस बार ईबू हटेला सही समय पर मौजूद नहीं थे। तो लोलू ललित उसके घर में इधर उधर करने लगते हैं। तभी उन्हें एक बुक दिखाई देती है जिसमें लोलू भैया ने देखा कि उन्हीं की पूरी कहानी उस बुक में लिख रखी है, जिससे उन्हें समझ आता है कि ईबू हटेला एक्चुअल में एक राइटर है और वो उसकी ही कहानी को अपनी बुक में छाप रहे हैं। तभी वो उसके साथ लबर लबर कर रहे थे अभी तक। खैर ये एक लेटेस्ट न्यूज मिली है भैया को, तो ये बात लोलू भैया जाते हैं सीधा पेलमवती को बताने के लिए, परंतु जब वो पेलमवती के घर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि पेलमवती ऑलरेडी उसके डैड के साथ है और इस बात से भैया जी का हार्ट ब्रेक हो जाता है। तो एक बार फिर से वो अपना रोना लेकर के किसके पास पहुंचे? जी हाँ, पहुंचे हैं ईबू हटेला के पास और उनसे कहते हैं कि दादाजी आप मेरी लाइफ पर स्टोरी क्यों लिख रहे हैं, हम तो अब्दुल कलाम भी नहीं है। जिस पर ईबू हटेला कहते हैं कि बेटा तुम अब्दुल कलाम बन भी नहीं सकते, मैं तो बस तूतियों से मिलता हूँ और उनकी स्टोरी को ही अपनी बुक में छापता हूँ, मतलब तुम एक नंबर के तूतिया हो और बस यही रीजन है कि मैं तुम पर बुक लिख रहा हूँ, तभी मैं तुमसे लबर लबर किया करता हूँ। खैर ये बात सुनकर के लोलू ललित को खास फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसे घंटा नहीं समझ में आ रहा कि ईबू हटेला आखिर उस पर पुस्तक क्यों लिख रहा है। तो वो भी इस बात पर ज्यादा तवज्जो नहीं देता और उससे कहता है कि कल मेरे पेरेंट्स की एनिवर्सरी है, तुम जरूर आना। जिसपे हम देखते हैं अगले दिन एनिवर्सरी होती भी है और अपना ईबू हटेला उधर पहुंच भी जाता है। ईबू हटेला के साथ साथ चिंकी भी आई हुई है और पेलमवती कैसे ना आती, वो तो आएगी ही आएगी। परंतु इसी बीच हम पार्टी में देखते हैं कि ईबू हटेला और पेलमवती वहां से गायब है। आंखें चमक गई तुम्हारी, बस हर जगह तुम्हें वही नजर आता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ईबू हटेला पेलमवती को ऊपर ले जाकर के उसे समझा रहा था कि अगर तुमने कभी भी लोलू ललित को हार्म पहुंचाया तो मैं तुम्हारी लंका लगा दूंगा। जिसके बाद वो उसे इस बात को समझाने के लिए एक शायरी भी मारता है, जरा गौर फरमाइएगा। वो कहता है कि मेरी बात का ना करना विरोध, बुड्ढा जी लोलू ललित के पास, और उससे कहती है कि तुम्हारे डैड ने मुझे प्रपोज कर दिया है और मैं उनके साथ शादी करने वाली हूँ, इसलिए तुम मुझसे अब दूर ही रहना। ये बात लोलू ललित को बहुत हर्ट करती है। एक तो और पार्टी से निकल करके बाहर आ जाता है। बाहर बारिश में उसे मिलती है चिंकी, जो उससे कहती है बाबू मुझे समझ आ गया है कि मैं तुमसे ही प्यार करती हूँ, मुझे मेरे बॉयफ्रेंड से बिल्कुल भी प्यार नहीं है और मैंने उसके साथ ब्रेकअप कर लिया, बाबू तुम मुझे अब अपना लो ना। जिस पर बाबू मतलब अपना लोलू ललित कहता है कि हाँ मैं अपना तो लूंगा, परंतु मैं तुम्हें बता दूं कि मैं जाती है। इसके बाद अगले दिन सीधा लोलू ललित पहुंचा है अपने फादर के पास उन्हें सब कुछ बताने के लिए। यहाँ पर पेलमवती भी उसे देख लेती है तो वो जल्दी से उसके ऑफिस में पहुंचती है, परंतु वो लेट हो गई, उससे पहले ही अपना लोलू ललित पहुंच गया। यहाँ पहुंच करके उसके डैड बहुत ज्यादा शौक होते हैं कि ये दोनों एक दूसरे को कैसे जानते हैं, परंतु वो कुछ बोल पाते हैं इससे पहले ही लोलू ललित उन्हें सब कुछ बता देता है कि इनके बीच कितनी बार कबड्डी हुई है। ये सुनकर के उसके डैड को बहुत गुस्सा आती है, परंतु वो क्या ही कहें, एक तरफ उनका प्यार है, दूसरी तरफ उनका बेटा, इसलिए वो कुछ भी नहीं कहते और वहां से ऐसे ही चले जाते हैं। पेलमवती को ये देख करके बहुत दुख होता है और वो रोते रोते उसे एक फोटो देती है और फोटो देकर वहां से चली जाती है। यहाँ पर लोलू ललित ने जब उस फोटो को देखा तो उसने नोटिस किया कि एक दिन जब उसका मैच हो रहा था तो वहां पर ऑलरेडी ईबू हटेला मौजूद था, जबकि ये तो उस समय की बात है जब वो ईबू हटेला को बिल्कुल भी नहीं जानता था।
और ये काफी सालों पहले की पिक है। ये देख करके लोलू ललित काफी कंफ्यूज हो जाता है और सीधा पहुंचता है ईबू हटेला के पास हर बार की तरह। और यहाँ पर ईबू हटेला उसे ज्ञान पेलते हुए एक लंबी चौड़ी कहानी के रूप में ये बात बताते हैं, जिसका सारांश मैं आपको बताता हूँ कि जो लोलू ललित के फादर, और यही रीजन है कि ईबू हटेला आज उसकी इतनी हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि लोलू ललित ईबू हटेला का ही बेटा है और जो उसके करंट डैड है वो रियल में उसके डैड नहीं है। ये बात जब लोलू ललित सुनता है तो बेचारा बहुत हर्ट होता है और काफी ज्यादा शॉक भी होता है, जिसके बाद वो सीधा जाता है अपनी मॉम के पास और उनसे ये बात कंफर्म करता है। दोस्तों यहाँ पर हमें समझ आता है कि यही रीजन है कि लूलू ललित के फादर उसकी मॉम पर ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाते थे और यहाँ पर उसकी मॉम इस बात को क्लियर भी कर देती है कि लोलू ललित ईबू हटेला। खैर इस बात से वो काफी दुखित होता है, परंतु सीन भी यहीं पर कट हो जाता है। इसके बाद हम देखते हैं एक साल बाद का समय, यहाँ पर ईबू हटेला और लोलू ललित साथ में घूम रहे हैं और मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में हम देख पाते हैं कि ईबू हटेला, लोलू ललित और उसकी मॉम तीनों एक साथ रहने लगे हैं। मतलब इनकी अपनी एक फैमिली स्टार्ट हो गई है और जो इसके फादर थे वो अब पेलमवती के साथ रहते होंगे। खैर इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो मूवी आपको कैसी लगी नीचे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा और जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था सरकारी नौकरी के ताने वाला, वो भी जरूर बताइएगा। सुनकर के अच्छा लगता है कि आप भी गालियां खाते हो मेरी तरह। खैर आज की वीडियो में बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि आगे आने वाली तगड़ी मूवीज भी तो आपको ही देखनी है। इसके अलावा अगर मुझसे बात वगैरह करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कर लेना। हमारे सेकंड चैनल को तो बिल्कुल भी सब्सक्राइब कर लेना, उस पर तो इससे भी तगड़ी तगड़ी मूवीज आती हैं, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you, bye bye, signing off.